वंदे मातरम, जय हिंद साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है आप सभी का। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी क्लास सोमवार से लेकर के शुक्रवार तक लाइव होती है, लेकिन आज शनिवार है और आज भी आप लोग मुझे लाइव देख रहे हैं। इसका कारण है कि एक बीच में हमने एक दिन छुट्टी कर दी थी, जिसकी वजह से क्लास जो है नहीं हो पाई थी, तो उस दिन के लिए मैंने शनिवार में क्लास लगा ली है। आगे भी अगर बाई चांस कभी ऐसा होगा कि मान लीजिए कि मैं अवेलेबल नहीं हूं और क्लास आपकी किसी वजह से किसी एक दिन नहीं हो पाती है, तो मैं आप लोगों की क्लास शनिवार को लगा लिया करूंगा, और शनिवार को नहीं तो फिर रविवार को लगा लूंगा, लेकिन आप लोगों की क्लास जो है वो छूटेंगी नहीं किसी भी कारण में। तो चलिए आज के सेशन को हम लोग कंटिन्यू करते हैं। एक बार मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूं कि लास्ट सेशन में हम लोग अपने टॉपिक Alphabetical Series को पढ़ रहे थे, जिसमें कि मैंने आप लोगों को बताया था कि Alphabetical Series में कुछ पॉइंट्स समझाए थे, जैसे कि मैं दोबारा से बता देता हूं आपको, Alphabetical Series यानी दोस्तों इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं वर्णमाला श्रृंखला। क्या कहते हैं? वर्णमाला टेस्ट कह दो या कह दो वर्णमाला श्रृंखला, वर्णमाला श्रृंखला इसको हम लोग इस तरीके से बोलते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मैंने आप लोगों को बताया था कि जब एक ही प्रश्न में, अब देखो अगर आप पहली क्लास नहीं देखी है आपने और डायरेक्ट आप इस दूसरी क्लास को देख रहे हैं, तो पहली क्लास आपको देखनी चाहिए, तभी ये पॉइंट आपको समझ में आएंगे, अन्यथा आप लोग कहेंगे कि ये गुरुजी पढ़ा क्या रहे हो आप, है ना। तो पहली क्लास को जरूर देखिए। अब देखो ध्यान दो, मैंने बताया था जब भी आप लोगों को बायां बायां दे रखा हो प्रश्न के अंदर, यानी जब एक जैसी आपको वैल्यू दे रखी हो तो आप माइनस करेंगे हमेशा, और अगर आप लोगों को दायां दायां भी दे रखा हो तो क्योंकि सॉरी क्योंकि दायां दायां भी जो है वो आप लोगों को समझना चाहिए कि एक जैसी ही वैल्यू है तो भी माइनस होगा। और अगर आप लोगों को एक तरफ से बायां और फिर दायां दे रखा होगा तो इस सिचुएशन में आप लोग प्लस करेंगे, और अगर बेशक आपको दायां और बायां दे रखा होगा तो भी आप लोग क्या करेंगे मेरे भाई, प्लस करेंगे। ये ध्यान रखना है। और जितने भी स्टूडेंट हिंदी वाले हैं वो ध्यान रखें इस बात का खास तौर पे कि उनको आंसर करना है पीछे से, ठीक, उनको आंसर करना है पीछे से। सेम मैंने आप लोगों को बताया था कि जो इंग्लिश वाले छात्र हैं, जो इंग्लिश वाले छात्र हैं उनको मिलेगा भाई क्या, बायां बायां मतलब लेफ्ट और लेफ्ट, तो इस तरीके से अगर लेफ्ट लेफ्ट मिलता है तो आप माइनस करेंगे। और अगर आपको राइट राइट मिलता है, राइट एंड राइट मिलता है एक ही प्रश्न के अंदर, तो भी आप लोग उसमें माइनस करेंगे। लेकिन अगर आपको लेफ्ट राइट मिलता है, लेफ्ट कॉमा राइट मिलता है एक ही प्रश्न में, तो आप प्लस करेंगे। यहां अगर राइट और लेफ्ट भी मिल जाता है, राइट एंड लेफ्ट एक ही प्रश्न के अंदर, तो भी आप लोग प्लस करेंगे। बस इतना सा तो आपको सबको पता होना चाहिए ही भाई, ठीक है, इतना तो पता होना चाहिए। लेकिन यहां पर जो इंग्लिश वाले छात्र हैं वो आंसर, अरे यार मैं गलत लिखवा दिया, एक मिनट इसको चेंज करना। या हिंदी वाले तो शुरू से आंसर करेंगे, ठीक है, यहां लिखो हिंदी वाले शुरू से आंसर करेंगे, ठीक, और इंग्लिश वाले आंसर करेंगे भाई पीछे से। मैं इसको थोड़ा दूर करता हूं, समझना मजा आएगा, कुछ नहीं है। जिन्होंने कल की क्लास को देखा था वो समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, और जिन्होंने कल की क्लास को नहीं देखा था वो अभी तक प्रॉब्लम में होंगे कि सर ये कर क्या रहे हैं, है ना। तो पहली क्लास को ज़रूर देखना। तो इंग्लिश वालों के लिए मैंने क्या बताया भाई, आंसर कहाँ से करना है आपको, पीछे से आंसर देना है, पीछे से, ठीक है। चलो अब आ जाओ थोड़ा सा आगे। चलिए, तो ये है पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझाया। सर मेरे एप्लीकेशन में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, शिवानी कह रही हैं कि सर मुझे क्लासेस शो नहीं हो रही हैं। आप मुझे बैच का नाम बताओ, कौन सा बैच है आपका, और फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्लास कैसे शो होंगी, ठीक है, कैसे शो होंगी। तो मैंने लास्ट एक क्वेश्चन करवाया था, मैं यहाँ फिर से लिखवा देता हूँ, कोई भी क्वेश्चन लाइक है ना, एक होमवर्क के लिए भी दिया था, शायद आपको याद होगा। तो मैंने बताया कि बाएं से अंग्रेजी वर्णमाला में, ये नहीं लिख रहा मैं, आप समझ लेना, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से सातवें के सातवें के दाएं बोला तीसरा अक्षर क्या होगा, तीसरा अक्षर क्या होगा। तो ऐसे प्रश्नों की ट्रिक मैं ऑलरेडी बता, बता चुका हूं और आप लोग इसे कर भी चुके होंगे किस तरीके से। बोला सर बाएं से सातवां और दाएं से तीसरा, यानी प्यारे साथियों आप इधर आ जाओ, देखो हिंदी वाले स्टूडेंट है क्योंकि हिंदी में क्वेश्चन है, इंग्लिश में पहले कल मैं करा चुका हूं। तो ये कह रहा है एक ही प्रश्न में बायां और दायां, आपको यहां देखना है बायां दायां कहां है, ये रहा बायां और दायां, प्लस करोगे आप, बिल्कुल सर। आंसर कहां से करोगे, शुरू से, तो बाएं से आप आंसर करोगे, दोनों को प्लस किया सात और तीन, तो सात प्लस तीन बराबर दस, और दस को हम कहां से, बाएं ओर से दसवां लेटर क्या होता है, बोला जे होता है सर, यही हमारा राइट आंसर होगा। बिल्कुल डेफिनेटली सही है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। ये कलर तो दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा, चलो कोई बात नहीं, मैं इसको कलर को दूसरा चेंज कर देता हूँ, ठीक है, ये वाला कलर मैं चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा।
अब ठीक है, अब देखो जैसे मैंने दूसरा क्वेश्चन दिया, अभी ये तो मैंने बाएं से दिया था, लेकिन क्वेश्चन आ जाए आपका क्या कि दाएं से, दाएं से सातवें के, सातवें के बाएं कौन सा अक्षर, तीसरा अक्षर क्या होगा। तब इसका आंसर आप लोगों को क्या करना है, कुछ भी सीखना नहीं है, मैं कल बता चुका हूं ऐसे प्रश्नों को, केवल मैं आपकी मेमोरी, क्योंकि लंबे समय तक आपको चीजें याद रहें, ठीक है, इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा दोबारा से एक्सप्लेन कर रहा हूं इन चीजों को, ठीक है। तो देखो यहां पर मैंने आपको बताया क्या कि आप लोग यहां थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे कि सर दायां और बायां दे रखा है, तो दायां और बायां क्या प्लस करेंगे आप लोग, तो सात प्लस तीन दोबारा से प्लस कर दो, अब आ गया दस। अब आप कहोगे सर दाएं से दसवां लेटर क्या जे होगा? नहीं, क्योंकि आपको प्रत्येक लेटर की वैल्यू बाईं ओर से मालूम है, दाईं ओर से आपको नहीं मालूम है। ठीक है जी, बात समझ में आ गई? चलो बात समझ में आ गई नहीं आई? तो यहां पर अब आप लोगों को क्या करना है कि जब भी वैल्यू आपको दाएं से दे रखी हो, मैंने कल बताया था बाएं से निकालनी हो तो दाईं वैल्यू को 27 में से माइनस कर दो, वो बाएं से आ जाएगी निकल के। जैसे 27 में से आप लोग अगर 10 माइनस कर देंगे तो बचेगा कितना, बोला 17, तो ये लेफ्ट साइड से 17 है, ठीक है। ये कौन सी साइड से 17 है? लेफ्ट साइड से, क्योंकि मैंने 27 में से माइनस करते ही वैल्यू को लेफ्ट से निकाल लिया, और लेफ्ट से 17वां लेटर हमको याद है, क्या होता है, क्यू। आगे बात समझ में नहीं आई, हाँ या ना? बात क्लियर है? देखो बच्चे मैं आपको बताऊं, जो 19 बैच के स्टूडेंट हैं उनको मैं थोड़ा सा एक मिनट में कंफर्म कर दूंगा। अच्छा लास्ट क्लास में सेशन को क्लियर करूंगा कैसे आपको क्लासेस मिलेंगी, या व्हाट्सएप कर देना मुझे, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं सीधा सीधा क्या करता हूं कि ये तो केवल बायां दायां दे दिया, लेकिन कभी-कभी प्रश्न में क्या कहेगा कि बाएं से सातवें के दाएं, तीसरे के बाएं, दूसरे के दाएं, चौथा अक्षर क्या होगा। तो ऐसी सिचुएशन में आप लोग क्या करेंगे, इस प्रश्न को पढ़ो और कोशिश करो कि आप लोग आंसर सही दे सको इसका। ये मैंने कल होमवर्क के लिए दिया था, शायद आपको याद होगा, तो कल मैंने ये होमवर्क के लिए दिया था आप लोगों को, याद है नहीं याद है? याद है तो बताओ भाई, फटाफट से बताओ याद है तो। देखिए कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से छह के दाएं चौथा, चौथे के बाएं तीसरा होगा। ये बड़ा जबरदस्त प्रश्न है मेरे साथियों, हम लोग बड़े आसानी से इसका आंसर कर सकते हैं। हमारे लिए इस प्रश्न को करना बाएं हाथ का खेल है। समझना है कैसे करना है, पहले आप कॉन्सेप्ट समझ लो, फिर आप खुद से क्वेश्चन को करेंगे। कैसे करेंगे ध्यान दीजिए। आ, बहुत आसान है मेरे भाई, बहुत ही आसान है। देखो कह रहे हैं अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर, भाई हिंदी में तो आपको शुरू से आंसर करना है, अगर वही बात इंग्लिश वाले स्टूडेंट की होंगी, स्टूडेंट इंग्लिश वाले स्टूडेंट की होगी तो आप लोग लास्ट से आंसर करेंगे, मैं पहले ही बता चुका हूं। तो यानी इंग्लिश वालों को तो लेफ्ट से आंसर देना है, हिंदी वालों को बाएं से आंसर देना है, ठीक। अब देखो क्या करो, बोला सर यहां बायां, फिर कह रहा है दायां, फिर आया बायां। आपने तो केवल इतना लिखवाया है गुरु कि बायां और दायां या दायां और बायां, इसमें तो तीन सिचुएशन आ गई। तो अब आप हम करते क्या है, देखो ध्यान दो, थोड़ा समझना, इधर आओ, ध्यान दो, कॉपी पेन रख दो। बोला A B C D E F G H I J then X Y Z. हम लोग, मैं मैं आपको यह समझा रहा हूं कि हम लोग प्लस माइनस क्यों कर रहे हैं, बाएं बाएं को प्लस, बाएं बाएं को माइनस क्यों कर रहे हैं, दाएं दाएं को माइनस क्यों कर रहे हैं, दाएं बाएं को ऐड क्यों कर रहे हैं, बाएं दाएं को ऐड क्यों कर रहे हैं, मैं ये समझाना चाह रहा हूं बस, ठीक है। देखो ये आप लोग जानते हैं कि ये लेफ्ट साइड से वैल्यू है, ठीक है, और ये वैल्यू हमारी राइट साइड से है, ये वैल्यू हमारी क्या है, राइट साइड से है इधर से, और ये लेफ्ट साइड से इधर से, ओके। देन मैं आप लोगों से ये कहूं कि लेफ्ट साइड से तीसरा लेटर बताओ कौन सा है, तो आप कहोगे लेफ्ट साइड से पहला, दूसरा और तीसरा ये है जी। लेफ्ट साइड से मैंने बायां बताया था ना भाई, बोला सर बिल्कुल बायां, आपने तीसरा पूछा, लेकिन अब इस व्यक्ति का राइट इधर होगा, लेफ्ट इधर होगा, हाँ या ना। अब मैं कहूं इस व्यक्ति के लेफ्ट, तो मैं वापस आ रहा हूं ना यार, वापस आने के लिए मुझे तीन में से कम करना पड़ेगा या जोड़ना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। इसलिए मैं बाएं के बाद में जब भी बाएं आ रहा था तो माइनस करके आ रहा था, समझ गए, बाएं माइनस करके आया, क्यों? मैंने कहा बाएं से तीसरे के बाएं पहला अक्षर, तो बाएं से देखो तीसरा तो यह है और इसके बाएं पहला अक्षर यह है, तो मैं क्या कर रहा था, बाएं से तीसरा पहला, तो क्या हो गया दूसरा, और दूसरा लेटर क्या होता है बी, हाँ या ना, यही है, इसलिए मैं बायां कर रहा था। वहीं अगर मेरे से पूछता कि बाएं से तीसरे के दाएं तीसरा अक्षर, तो मैं इधर प्लस कर रहा होता, तो बाएं से बाएं से तीसरे के दाएं, तीसरे के दाएं, ठीक है, क्या चौथा अक्षर मान लो मेरे से ये पूछता, तो बाएं से तीसरा ये है राइट, पहला दूसरा तीसरा चौथा, तो ये है चौथा जी। यहां तो क्योंकि फिगर बनाए तो मैंने बता दिया, लेकिन दूसरा लॉजिक क्या है, प्लस कर दो। प्लस क्यों कर दो, क्योंकि हम इधर बढ़ रहे हैं, तो चार और तीन सात, और सात पे जी होता है, आप लोग जानते हैं आंसर बाएं से ही करना है। सेम सिचुएशन दाएं से होती है, दाएं से मान लो तीसरा ये आ गया, अब दायां है, दाएं के फिर दाएं जाओगे तो माइनस करके जाओगे, दाएं के बाएं आओगे तो प्लस करके आओगे। ये पता लग गया प्लस माइनस कब करते हैं, हाँ या ना, यस और नो। मिटा रहा हूं, आपके काम की चीज नहीं है, बस सीखने की बात थी। नोट कर लेना एक छोटे से, जहां भी आपकी जगह खाली हो नोटबुक में वहां पे नोट कर लेना, कोई इश्यू नहीं है। अब देखो ध्यान दो।
मैं ये प्रश्न दे रहा हूं, इसमें क्या है, बड़ा सिंपल तरीका बताता हूं एक इसको करने का। जहां से भी शुरुआत हो रही हो प्रश्न की, जैसे बाएं से शुरू है तो आप सबसे पहले बायां लिख लो यहां, ठीक है, बायां लिख लिया, कोई दिक्कत यहां तक? बोला नहीं। बाएं से छह लिख लो। अब जो भी वैल्यू शुरुआत जो हुई है वो सेम वैल्यू मिले तो माइनस कर दो, क्योंकि सेम वैल्यू को तो माइनस करते हैं हम, अपोजिट वैल्यू को प्लस करते हैं। तो जब भी देखो जहां से शुरू हो रहा है, जैसे बाएं से शुरू है, अब जहां भी बायां मिले आप माइनस करना, दायां मिले तो प्लस करना। तो अब मेरे को देखो बाएं से छह कुछ नहीं करना, अब दायां है, दायां है तो प्लस करेंगे चार, फिर बायां है तो माइनस करेंगे कितना, तीन। तो अब इसको सॉल्व कर लो, छह और चार दस, दस में से तीन माइनस करोगे सात, हाँ या ना। और बाएं से सातवां अक्षर क्या होता है, बोला सर जी होता है, सेवन, इसका आंसर है जी। आ गया समझ में? जसवीर कुमार का आंसर सही है, रोशन कुमार का आंसर भी सही है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, आप सबका करेक्ट आंसर आ रहा है, वेरी नाइस। बस मुझे ये बताइए कि आपको ये क्वेश्चन जो है इसकी भाषा समझ में आई, इसका कंसेप्ट क्लियर हुआ या नहीं हुआ। कल की पीडीएफ आपके ऐप पे डाल दी गई है, जो क्लास की पीडीएफ थी, और मैं आप लोगों के लिए ना अपनी जो ई बुक है, तीन हजार हिंदी के प्रश्न हैं उसमें, हिंदी के रीजनिंग के, यानी रीजनिंग के हिंदी लैंग्वेज में, हिंदी भाषा में, और दस हजार से भी अधिक क्वेश्चन मैं उसमें इंग्लिश के और हिंदी यानी बाइलिंगुअल डालने वाला हूं। और लगभग मैंने लगभग मान के चलिए चार पांच हजार क्वेश्चन उसमें बाइलिंगुअल डलवा भी दिए हैं। वो आपके लिए बिल्कुल फ्री है। कहां मिलेगी? वीओडी के सेक्शन में जाकर के मिलेगी, ठीक है, वीओडी के सेक्शन में जाके मिलेगी। मैं लास्ट सेशन में जब क्लास का एंड करूंगा तब आप लोगों को बता दूंगा भाई कहां मिलेगा ये सारा का सारा मटेरियल। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त है, आप लोग ध्यान दीजिए। देखो मैं एक बार दिखाई देता हूं, आप लोग परेशान हो गए बार बार कि सर बता दो क्लास कहां मिलेंगी और वो सारी चीजें कहां मिलेंगी, तो मैं जस्ट एक मिनट में आपको समझा देता हूं। फोकस हटाना पड़ेगा मेरे को, चलो अब दिख जाएगा, है ना। देखो देखना, मैं बताता हूं आपको। देखो भाई ये एप्लीकेशन पे आपने क्या किया कि माई कोर्स में देखा, जो भी बैच ले रखा है आपने माई कोर्स में गए, जैसे रीजनिंग का 21 बैच था, यहाँ पे क्लिक किया आपने, ओके। देन यहाँ पर ये लाइव सेशन, लाइव अपने आप से जब लाइव होगी क्लास तो लाइव ऑटोमेटिकली आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे अब यहाँ ये लाइव चल रही है क्लास, ये तो आप लाइव देख पा रहे हैं, ओके। देन इसके बाद में रिकॉर्डेड सेक्शन में जाओगे तो जो भी हमने क्लास लाइव की है उसकी रिकॉर्डिंग्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ये कुछ मैंने वीओडी पुराने बैच के डलवा दिए हैं, जो कि आपकी जो मान लो कोई एग्जाम नजदीक है तो आप इन वीओडीज को देख लो। ये नीचे से शुरू है, जैसे यहां से देखो क्यूब एंड क्यूबॉइड पार्ट वन से ऊपर तक गए तो ये एंड जो है वो कहाँ है, ये है पजल टॉपिक के से एंड है, लेकिन आपको यहां नहीं मिलेगी क्लास, क्लास मिलेगी लाइव वाले सेक्शन पे। ये देखो इस बैच के अंदर पहली क्लास डेमो के तौर पे ये हुई थी, फिर ऊपर ये क्लास होती चली गई है, ठीक है। तो यहां आपको ये डेमो मिलेंगे। अब दूसरी बात, ये टेलीग्राम की लिंक है, कभी हम कोई चीज अपडेट करेंगे तो टेलीग्राम पे बता देंगे आपको, लिंक यहीं दे देंगे।
ये वीओडी है, इस पे रीजनिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ तीन हज़ार से भी अधिक रीजनिंग के क्वेश्चन है। जैसे कोडिंग डिकोडिंग उठा लो आप, व्यू करो इसको, तो ये कंप्लीट हमारी ई बुक है, ठीक है। इसको अगर आप हार्ड प्रिंट लेंगे फ्लिपकार्ट से तो ये 500 साढ़े पाँच सौ रुपए की पड़ेगी, तो उससे कोई फायदा नहीं है। यहाँ पर आपके बैच में बिल्कुल फ्री करवा दी है। फिर प्रैक्टिस शीट है हमारी, जो हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे, वो प्रैक्टिस के तौर पे आपको यहाँ मिलेगा। तो यहाँ 70 से भी अधिक पीडीएफ है और लगातार हमारी टीम जो है वो नए नए कंटेंट बना करके अपलोड यहाँ पे कर रही है। फिर यहाँ वीओडी टू में जाओगे तो यहाँ वीओडी टू में रीजनिंग के देखिए आप लोग नोट्स भी डले हुए हैं, तो यहाँ से देख लो आप क्लास नोट्स भी हैं और वीओडी सेक्शन है। ये वीओडी का मतलब होता है कि एक बै, <coughs> एक बैच पुराना ऑलरेडी रिकॉर्डेड फॉर्म में यहाँ पे डला हुआ है, ठीक है। अब मैं लास्ट मैंने बता दिया है, इसके बाद मैं आप लोगों को कुछ नहीं बताने वाला, क्योंकि आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं। प्लीज आप लोग पढ़ लीजिए ढंग से, ठीक है ना। आप लोग क्या करिए, पढ़ लीजिए। अब मैं क्या करता हूं, सेशन को स्टार्ट कर देता हूं। आ गया समझ में सबको? एक बार मुझे बता देना, बैक करके आप देख लो, अगर नहीं आया ना समझ में तो एक बार एप्लीकेशन के बैक सेक्शन में जाके आप लोग चेक कर लो बेशक। चलो मैं क्वेश्चन करवाता हूं ये वाला। गुड, बहुत अच्छी बात है ना, इक्कीस बैच में आपको ऐड कर दिया। इसमें बहुत ही अच्छा कंटेंट हम लोग प्रोवाइड कराएंगे सही लैंग्वेज में, पीडीएफ्स के साथ, ई बुक्स के साथ में, है ना। यहाँ पे बहुत सारी चीजें आपको फ्री दी जा रही हैं, नहीं तो ये बुक आपको अलग से परचेज करनी पड़ती, इक्कीस बैच में बिल्कुल फ्री है। इसलिए पुराने स्टूडेंट को भी मूव करके हमने यहाँ पे रख दिया है, ठीक है। वो पुराने बैच की वीडियोज आपको वीओडी सेक्शन में मिल जाएंगी। अब देखो यहाँ कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से, यहां फिर से बाएं से शुरू है, बाएं से सातवें के दाएं, फिर दाएं, ये लेटर है। अब क्या करोगे आप, कुछ मत करो, जहां शुरुआत है ना भाई, तो बायां लिख लो सबसे पहले, इतना तो लिख ही सकते हो। अब बाएं से क्या कह रहा है, बोला सातवां, जहां भी बायां आएगा माइनस करना है, दायां आएगा तो प्लस करना है। तो यहां सात तो हमने ले लिया, सात के बाद छह को प्लस करेंगे या माइनस, अलग वैल्यू है, दायां है प्लस छह, फिर दायां है प्लस चार, तो देखो दस, छह और चार दस और सात सत्रह, और सत्रह कहां से, बाएं छोर से, बाएं से सत्रहवां लेटर क्या होता है, बोला क्यू होता है जी, ये आंसर है इसका। आ गया समझ में? किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट किसी को? ओके की रिपोर्ट है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, यहां ध्यान दीजिए, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है, सेवनटीन नंबर का, आप लोग करिए इसका आंसर, ठीक है। ये मोर देन टू वैल्यूज अगर आपको दे रखी हो, दो से अधिक वैल्यू दे रखी हो, तो उस सिचुएशन में आप लोग ये तरीका इस्तेमाल करेंगे, और अगर दो ही स्थितियां हैं तो फिर तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, है ना। चलो देखो।
करो भाई, देखो बहुत जबरदस्त प्रश्न है। यहां पर एक दो तीन चार वैल्यूज दे रखी हैं, तो इस सिचुएशन को आप कितना अच्छे से हैंडल करेंगे वो आपके ऊपर है। देखो कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से, तो सबसे पहले आपको बायां लिख लेना है, विदाउट पेन पेपर क्वेश्चन को कर सकते हैं हम चाहें तो, ठीक है। बाएं से, बाएं से, बाएं से, ठीक है, छह। अब छह तो लिख लिया, अब जहां भी बायां आएगा आपको माइनस करना है, दायां आएगा तो प्लस करना है। तो ये देखो दायां है, दायां प्लस कर लिया, ओके, फिर दायां है, फिर दायां है तो प्लस कर लिया, ठीक। अब लास्ट में आपका बायां है तो ये माइनस करना है। आप इतनी कैलकुलेशन करना जानते होंगे मुझे लगता है। छह और चार दस और पांच पंद्रह, पंद्रह में से तीन माइनस करोगे तो कितना आएगा बारह, और बारह कहां से, शुरुआत से। बारहवां लेटर क्या होता है, एल, एल इसका राइट आंसर हो जाएगा। बताइए क्लियर हुआ? सभी भाइयों को क्लियर हुआ या नहीं हुआ? फटाफट बताइएगा दोस्तों। जबरदस्त तरीके से मैंने आप लोगों को चीजें करवा रहा हूं और बढ़िया क्वेश्चन कर रहा हूं, करा रहा हूं। सर आ, मैं सीजीएल की तैयारी कर रहा हूं, बेस्ट ऑफ लक, आप बहुत अच्छी बात है आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं और आपकी सीजीएल की रीजनिंग हंड्रेड परसेंट इन क्लासेस से हो जाएगी, यकीन करिए, भरोसा करिए। और जो टॉपिक मैं करवा दूं उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर लगाइए। किसी भी एक सब्जेक्ट को बहुत ज्यादा इज्जत मत दीजिए, सभी सब्जेक्ट को बराबर इज्जत देनी है। लेकिन जब हम शुरुआत पढ़ते हैं तो थोड़ा सा हमें यह जरूर पता होना चाहिए कि तैयारी किस तरीके से करनी है। मैं देखता हूं कि स्टूडेंट क्या करते हैं कि सात घंटे की प्लानिंग बना, बना ली उन्होंने पढ़ने की, कि डेली जी हम सात घंटे पढ़ेंगे। चलो इस क्वेश्चन को करो, मैं साथ के साथ बताता रहूंगा कि सात घंटे की प्लानिंग बना ली हमने जो है कि सात घंटे डेली पढ़ेंगे, लेकिन उसमें history, geography, polity, economics, science, math, reasoning, है ना, इंग्लिश, ये सारे सब्जेक्ट पढ़ने लगे हम, पूरा कचरा बन जाएगा, गुड़ गोबर हो जाएगा भाई, कुछ भी समझ नहीं आने वाला है। क्या करना चाहिए सीजीएल वालों के लिए स्पेशली मैं बताता हूं, मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग, इन तीन सब्जेक्ट को सबसे पहले कवर कीजिए आप लोग। मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग, सबसे पहले इन तीन सब्जेक्ट को लेकर चलो, बाकी किसी से हाथ नहीं लगाने की जरूरत है आपको। सात महीने, छह महीने, आठ महीने में आप इन तीनों सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से क्लियर कर लोगे किसी भी क्लास लेकर के। तो यकीन मानो, देखो मान लो आपने हिस्ट्री, सॉरी सीजीएल वालों के लिए बता रहा हूं और सबके लिए बता रहा हूं मैं, सीजीएल का खास नहीं। मान लो कि आपने रीजनिंग और इंग्लिश और मैथ, अब मान लो कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके सिलेबस में इंग्लिश नहीं है, तो वो कोई और सब्जेक्ट ले सकते हैं, हिंदी ले सकते हैं। सबसे पहले आप स्टार्टिंग में इन तीन सब्जेक्ट को क्लियर कीजिए, ठीक, किसी भी टीचर से आप पढ़ोगे तो एक या सवा घंटे क्लास करवाएगा आपको। तो मैं कहता हूं कि एक घंटे आपने क्लास यहां कर ली, एक घंटे क्लास आपने यहां कर ली, एक घंटे क्लास आपने यहां कर ली, ठीक है, तीनों में एक एक घंटे आपने क्लास कर ली। उसके बाद इसका एक घंटे आपने नोट्स बनाए या रिवीजन किया, एक घंटे आपने नोट्स बनाए या रिवीजन किया, एक घंटे नोट्स बनाए या रिवीजन किया। तो यहां टोटल हम लोग देखें तो दो चार छह घंटे हो गए हमारे पास, छह घंटे। ये मिनिमम आपको छह घंटे पढ़ना है। इसके बाद जितना आप दे सकते हो बिल्कुल कोई इश्यू नहीं है, आप दे सकते हो, ठीक है। अब आपने जब छह घंटे पढ़कर लगातार मान लीजिए आपने सात महीने तक पढ़ा, तो सात महीने में आपका हुआ क्या कि यहां प्रत्येक टीचर मैंने देखा है जो बढ़िया स्पेसिफिक एप्लीकेशन है, आप यहां देखो या कहीं और, वो रेगुलर क्लास नहीं लेते, मंडे टू फ्राइडे क्लास लेते हैं, सैटरडे संडे आपकी प्रैक्टिस के लिए छोड़ते हैं। तो सैटरडे और संडे में जो भी आपने पढ़ा उनको आप प्रीवियस करके आप ये देखिए कि भैया हमारा क्या तो नोट्स में रह गया, उन क्लासेस को कर लीजिए, या जो प्रैक्टिस नहीं हो पाई उनको कर लीजिए। छह घंटे में बहुत अच्छा आसानी से हो जाएगी, छह दूनी बारह घंटे हो गए दो दिन में, ठीक है। अब सात महीने के बाद आपको रीजनिंग, इंग्लिश और मैथ का डर खत्म हो जाएगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट डर खत्म हो जाएगा इन तीनों सब्जेक्ट से। लेकिन इनको बाद में भी छोड़ना नहीं है आपको। अब जब ये तीनों सब्जेक्ट क्लियर हो जाएं सात महीने के बाद, तो अब आपको जीएस उठानी है। जीएस में भी ज्यादा नहीं, केवल तीन सब्जेक्ट, अपने मन पसंदीदा कोई भी तीन सब्जेक्ट। हिस्ट्री उठा लें, जियोग्राफी उठा लें, पॉलिटी ना उठाएं, पॉलिटी इसलिए ना उठाएं कि दोनों हिस्ट्री एक जैसी हो जाती है कुछ, तो आप साइंस उठा सकते हैं, बायोलॉजी उठा लो, इन तीनों को कवर कर लो। तीनों को कवर कर लिया। अभी आप एक एक घंटे इनको पढ़ रहे हैं तीनों को, और एक एक घंटे प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। कितने घंटे हो गए? छह घंटे लगभग। ये तीनों के तीनों आपके तीन महीने में कंप्लीट हो जाएंगे सब्जेक्ट, तीन महीने में कंप्लीट। तो सात और तीन दस महीने हो गए आपके, ओके। अब उठाओ फिर अलग सब्जेक्ट को, जीएस के, मान लो आपका पॉलिटी बचा, इकोनॉमिक्स बचा, ठीक, और इसके बाद करंट अफेयर उठा लो, करंट बचा आपका। ये तीन सब्जेक्ट हो गए, एक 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 घंटे। देखो करंट अफेयर ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको हमेशा पढ़ना चाहिए, आधा घंटे, ज्यादा नहीं। आप 20 मिनट 25 मिनट कभी भी किसी भी चीज से, किसी यूट्यूब वाले टीचर से, या मैं, मैं तो ये कहता हूं कि डिटेल में आप लोग कवर किया करो। जो I S P C S वाला, जैसे द हिंदुस्तान टाइम एक न्यूज़पेपर आता है, उसको एनालाइज कर लिया करो डेली। किसी की वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, खुद से एनालाइज कर लिया करो। जो मुख्य आपको लगती हैं खबरें हैं उनको नोट करके अपने नोटबुक में हम उतार सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर तीन घंटे आपने यहां पढ़ा, ठीक है। अब तीन घंटे यहां पे केवल क्लासेस करने के बाद नोट्स बनाए, तो यहां छह घंटे हो गए। ये आपको कितने दिन पढ़ना है? दो महीने। दो महीने में, दो महीने में ये कंप्लीट हो जाएगा। तो टोटल हमारे पास कितने महीने हो गए? बारह महीने। तो बारह महीने में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, पूरा सिलेबस, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, सिलेबस ही बारह महीने में कंप्लीट होता है। अब आपके पास प्रॉपर नोट्स हैं इन सबके, प्रॉपर आपको सब चीजों की नॉलेज है, सब आप जानते हैं, अच्छे से जानते हैं। अब आप कुछ मत करिए, अब अपने जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आप अपना फॉर्म फिल करिए, फॉर्म फिल कर दीजिए, केवल प्रैक्टिस पे आ जाइए। लास्ट ईयर के, लास्ट फाइव ईयर के आप मॉक जो प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं उनको लगाना शुरू कीजिए, मॉक टेस्ट लगाना शुरू कीजिए। जहां भी आप ये देखें मॉक टेस्ट में, जैसे मैंने मैंने अभी पचास क्वेश्चन का मॉक टेस्ट लगाया, ठीक है, मैं सिलेक्शन का एक सही रास्ता बता रहा हूं जो बेस्ट रास्ता है। पचास क्वेश्चन का मॉक टेस्ट लगाया, पचास में से आपके लगभग मान के चलिए पैंतीस सही आ रहे हैं, चालीस सही आ रहे हैं, ठीक है, सही आ रहे हैं, उनसे छेड़छाड़ नहीं करनी है, जो गलत है उनको एनालाइज करना है। मान लो कि किसी टॉपिक से, जैसे कैलेंडर टॉपिक से क्वेश्चन गलत हुआ, अब देखो कि कैलेंडर टॉपिक में क्या चीज हमारी कमजोर है, उसको सही करो, बढ़िया करो, जबरदस्त करो, ठीक। फिर मान लो कि हमारा मैथ का परसेंटेज टॉपिक में कोई प्रॉब्लम आई, उसको एनालाइज करो, कहां गलती कर रहे हैं। लास्ट में दो तीन महीने मॉक टेस्ट लगाओ यार, एक डेढ़ साल के अंदर आपके तन पर वर्दी होगी, दुनिया की कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती, केवल छह घंटे सात घंटे पढ़ने से डेली। लेकिन हमारे दिमाग के अंदर इतना कीचड़ घुसा देते हैं ना ये यूट्यूब पर जो टीचर आए हैं या एप्लीकेशन पे जो टीचर हैं, इनको क्या व्यूज, सब्सक्राइबर है ना, बैच सेल करने, इनसे मतलब है। स्टूडेंट को एक सही दिशा दिखाना नहीं है। बहुत सारे लोग हैं ऐसे, बहुत अच्छे एप्लीकेशन है, है ना, ऐसी बात नहीं है, बहुत अच्छे टीचर भी हैं, लेकिन ज्यादातर लोग जो है वो हमें भ्रमित कर रहे हैं, ठीक है। बा-, बाकी आप लोग अपने तरीके से पढ़ो, जो मैंने तरीका बताया सबसे बेस्ट है। हमने अलग-अलग एग्जाम्स में सिलेक्शन लिए हैं इन तरीकों को देखते हुए, इन तरीकों के माध्यम से चलते हुए, और आगे भी हम लोग इसी चीज पर फोकस कर रहे हैं और यही तरीका हमारा पढ़ने का आगे भी है। तो आपसे भी मैं निवेदन करूंगा कि इस पूरे को एक साथ मत लेके बैठो। और सबसे बड़ी एक चीज और हमारे अंदर है, यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी आई, आने के तुरंत बाद भैया अभी विज्ञप्ति आ गई और आवेदन चालू हो गया, पढ़ना शुरू करेंगे। कितना महीने मिले? दो महीने तैयारी करने को, तीन महीने। अब टीचरों के ऊपर दबाव डालना शुरू कर दिया, उनको तो बैच लाना है भैया, इनकम यहीं से होगी। अब गुरुजी जल्दी से सिलेबस खत्म कराओ, जल्दी सिलेबस खत्म कराओ, नंबर आ जाएगा तुम्हारा तीन महीने में। तीन महीने में तो एक सब्जेक्ट क्लियर नहीं होगा और दस बारह सब्जेक्ट हैं आपके टोटल। तो सोच के देखो यार कि तीन महीने में तैयारी होती है। मूर्खों, इस चीज से बचो। एक डेढ़ साल की कड़ी मेहनत आपको सफलता दिलाती है, दस दिन की नहीं। इस बात को ध्यान रख लेना आज। अगला क्वेश्चन है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर दाएं से दसवें के दाएं, छह के बाएं, पांचवें के बाएं चौथा होगा। यह भी हमारे लिए आसान है। कैसे? देखो, वैल्यू शुरुआत में दाएं से दे रखी है और इंग्लिश में क्या, लास्ट से, राइट एंड। ठीक है जी, चलो भाई साहब, तो जो भी प्रश्न आएगा वो दाएं से आएगा, हाँ या ना?
दाएँ से दसवां देख लो। अब जहाँ भी दायां आपको मिलेगा आपको माइनस करना है, और जहाँ भी बायां मिलेगा आपको प्लस करना है, बस इतना ध्यान रखना है भाई साहब। देखो दाएँ से दसवां, फिर ये दायां है, दायां आएगा तो माइनस होगा, माइनस छह, फिर बायां है प्लस होगा, प्लस प्लस पांच, ओके, देन फिर बायां है, फिर प्लस होगा, फिर प्लस होगा। इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे आप लोग, डेफिनेटली कर सकते हैं हम लोग। कैसे? दस में से अगर छह कम करोगे तो हमारे पास बचे चार, हाँ या ना? चार और पांच नौ, नौ और पांच चौदह, हमारे पास वैल्यू आई कितनी? फोर्टीन। तो फोर्टीन में आपने आंसर देना शुरू कर दिया कि सर एन आंसर है, एन आंसर है, लेकिन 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 आप एक बात नहीं जान पाए क्या, कि सर ये वैल्यू हमें दाएँ से दे रखी है, यानी दाएँ से चौदहवां लेटर एन नहीं होता, बाएँ से चौथा होता, बाएँ से चौदहवां होता है एन। तो फिर दाएँ से चौदहवां लेटर कौन सा है? कुछ मत करो, सत्ताईस में से चौदह माइनस कर दो, सत्ताईस माइनस चौदह क्या आएगा? तेरह। और लेफ्ट साइड से तेरहवां लेटर आप सब लोग जानते हैं एम होता है, ना कि एन। तो एम इसका राइट आंसर होगा। बताइए समझ में आया या नहीं आया भाई साहब? फटाफट बताइए क्या आपको ये क्लियर हुआ या नहीं हुआ, हाँ या ना? एक बार मैं मुझे लगता है कि कैलकुलेशन गलत कर दी क्या? दस में से छह कम करेंगे तो चार, पांच और चार नौ, नौ और पांच सही तो है यार। अच्छा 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 ठीक है, ओके ओके ओके, सॉरी, यहां ये चार है और मैंने पांच लिख दिया भाई, ये चार है मैंने पांच लिख दिया। चलो कोई बात नहीं, जिस तरीके से मैं कर रहा था वो सही था, सॉरी भाई, थैंक यू, आपने करेक्शन कराया, थैंक यू। तो देखो अब क्या करना है आपको, कुछ नहीं, वही सेम लॉजिक है, मैंने बस यहां पर चार की जगह वहां पांच लिख दिया था, तो कैलकुलेशन में हल्की सी मिस्टेक हो गई थी। देन अभी आपको कुछ नहीं करना, सेम लॉजिक है। दस में से छह कम करेंगे चार, चार और पांच नौ, नौ और चार कितने होते हैं तेरह, ठीक है, यानी ये वैल्यू दाएँ से तेरहवीं आ गई, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब क्या करना है, सत्ताईस में से तेरह माइनस करने हैं, ट्वेंटी सेवन माइनस थर्टीन, तो आंसर आएगा फोर्टीन, चौदह। और लेफ्ट साइड से चौदहवां लेटर क्या होता है मेरे भाई, मेरे मित्र, एन होता है, तो इसका आंसर एन ही होगा। बिल्कुल सही आंसर दिया था आप लोगों ने भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलो बहुत सुंदर, जोरदार। आ गया ना समझ में, क्लियर हो गया सभी को? जल्दी से बताइए अगर क्लियर हो गया तो। आगे देखो अगला क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त है, बहुत सुंदर भी है, ठीक है, आपको आंसर करना है।
देखो भाई साहब, इन प्रश्नों में आप लोग पहले पढ़ तो लिया होगा आपने question. Thank you very much, thank you. देखो एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि यूपीएसआई में क्या सब्जेक्ट का वेटेज होता है। सभी सब्जेक्ट का वेटेज है भाई, हिस्ट्री कुछ नहीं है, ज्योग्राफी कुछ नहीं, ये भी आपके सिलेक्शन को रोक सकते हैं। पढ़ना सब कुछ पड़ेगा, ठीक है। आप ये सोचो केवल रीजनिंग और हिंदी पढ़ लें और पॉलिटी पढ़ लें सिलेक्शन हो जाए, दुनिया पढ़ रही है, नहीं होगा, सब पढ़ना पड़ेगा, ये सच्चाई है। और मैं आपसे कह दूं कि रीजनिंग और हिंदी पढ़ लो, क्योंकि मैं दोनों सब्जेक्ट को पढ़ाता हूं, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं होगा। हाँ ये जरूर है कि आपके सिलेक्शन में बहुत अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे अगर रीजनिंग और हिंदी आपकी सही है तो, क्योंकि लोग तो पॉइंट पॉइंट से रह जाते हैं। देखो अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से चौथे के बाएं अठारहवें अक्षर के ठीक बीच में होगा? ये बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है, पहले इसका लॉजिक समझिए। देखो ये पूछना, ये ये कह रहा है कि मान लो ये ए बी सी डी लिखी हुई है कि मैंने कहा लेफ्ट से तीसरा लेटर और लेफ्ट से पांचवें लेटर के ठीक मध्य कौन सा लेटर है, ये पूछ लिया जाए मुझसे, तो मैं क्या करूंगा भाई साहब? मैं ये करूंगा कि ए बी सी डी सारी की सारी लिखूंगा और बाएं से तीसरा और बाएं से पांचवें के बीच में डी है, इस तरीके से निकाल लूंगा। नहीं, ये लॉजिक नहीं लगाना है, यह एवरेज वाला फॉर्मूला आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे? देखो बाएं से दोनों वैल्यू थी, लेफ्ट से तीसरा और लेफ्ट से पांचवा, कुछ मत करो, दोनों को जोड़ लो। तीन प्लस पांच जो भी आ गया, क्या आ गया? आठ को दो से भाग कर दो, आ गया चार। तो लेफ्ट से चार आया है और लेफ्ट से चार क्या होता है? डी, तो हमारा डी आंसर हो जाएगा। अब ऐसे ये वाला प्रश्न है, देखो ये वाला प्रश्न है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। देखो यहां पे बोला बाएं से लेफ्ट से चौथा और लेफ्ट से अठारहवां, दोनों वैल्यू लेफ्ट से लेफ्ट से है, जोड़ दो दोनों को, दोनों को जोड़ दो, आठ चार बारह दो हासिल एक, एक और एक दो, बाईस। बाईस को क्या करना है? दो से भाग करना है, क्योंकि बीच का अगर निकालना है, एवरेज निकालना है, तो क्या करोगे भाई? दो से भाग करते हैं हम लोग। एवरेज आपने पढ़ा है थोड़ा बहुत, यहाँ एवरेज थोड़ी, ये तो बहुत सिंपल है यार, कुछ नहीं इसमें तो बच्चों वाला है, चौथी क्लास के बच्चे को समझाओगे तो उसके समझ में आ जाएगा। बस 22 आ गया, 22 को दो से भाग कर दो तो 11 आ गया। और क्योंकि हमने फॉर्मूला लेफ्ट से लगाया है और लेफ्ट से 11वां लेटर क्या होता है मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे प्रिय मित्र, के होता है, तो इसका आंसर क्या होगा? के आंसर होगा। आ गया समझ में भाई? नहीं आया?
ओके की रिपोर्ट है। रिपोर्ट अगर ओके की है तो अगला क्वेश्चन बड़ा ही गजब का प्रश्न है आपकी स्क्रीन के ऊपर, देखिए और बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर, बहुत ही सुंदर तरीके से। ठीक है, अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से छह और बाएं से बीसवें के ठीक बीच में होगा? तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी छात्र को इसमें क्वेश्चन में प्रॉब्लम होनी चाहिए। होगी क्या? नहीं होगी। कैसे? देखो, बाएं से, लेफ्ट से छह, लेफ्ट से बीस, दोनों वैल्यू लेफ्ट से हैं, बीस और छह दोनों को जोड़ दो छब्बीस, को दो से भाग कर दो तो तेरह दूने छब्बीस, और क्योंकि दोनों वैल्यू लेफ्ट से हैं तो लेफ्ट से तेरहवां लेटर क्या होता है? एम। ये इसका करेक्ट आंसर। ओके राइट, आ गया समझ में? आ गया समझ में? बढ़ूं आगे, बढ़ूं आगे, है ना? चलो सभी लोग कोशिश करो आंसर देने की यार, एग्जाम आपको ही क्लियर करना है, मेरे को नहीं। समझ रहे हो बात को? एग्जाम आपको क्लियर करना है, इसलिए आंसर आप ही लोग करो, इसलिए आप लोग समझो, आप लोग सीखो। मेरे सामने यहां पर एप्लीकेशन में लगभग तीन सौ से भी अधिक स्टूडेंट लाइव हैं, और इनमें से आंसर जो कर रहे हैं ना, सही आंसर मुश्किल से ज्यादा से ज्यादा तीस पैंतीस स्टूडेंट होंगे। बाकी के तो केवल ये पूछ रहे हैं कि सर क्लास कितने बजे होती है, इसकी पीडीएफ मिल जाएगी क्या, है ना, क्लास कितने घंटे होगी, नेक्स्ट चैप्टर कौन सा होगा, इस तरह के कमेंट आ रहे हैं। मैं इग्नोर कर रहा हूं उनको, जो लॉजिकल कमेंट्स हैं, इनका कोई रोल नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है। ठीक है, उचित प्रकार के जो कमेंट हैं वो बहुत कम संख्या में हैं, और जो फालतू के हैं, फर्जी टाइप के कमेंट हैं, वो बहुत संख्या में तेजी से बढ़ रहे हैं। देखो, अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर दाएं से चार और दाएं से सोलहवें के ठीक बीच होगा? अभी वैल्यू बाएं से थी, अब वैल्यू अब अब वैल्यू दाएं से है, करना कुछ नहीं है। देखो, दायां मतलब राइट, राइट से कितना चौथा और राइट से कितना सोलह, दोनों सेम वैल्यू है। सोलह और चार कितने हो गए? बीस। ओके, क्या हो गया? बीस। बीस को दो से भाग कर दो, आंसर आ गया दस। आंसर दे दिया आपने जे, गलत आंसर है जे। बोला सर क्या कह रहे हो, जे गलत क्यों है? जे गलत क्यों है? जे इसलिए गलत है मेरे भाई कि जो जे है ना, ये राइट साइड से नहीं है भैया, ये तो लेफ्ट से दसवां होता है। आपको दोनों वैल्यू क्योंकि राइट से दे रखी है ना, तो राइट से दसवां लेटर क्या होता है हमें नहीं मालूम, लेकिन हमें यह तो मालूम है कि गुरु अगर 27 में से इस चीज को माइनस कर दिया जाए, 27 माइनस दस तो 17 आएगा, और लेफ्ट से सत्रहवां लेटर क्या होता है आप सब लोग जानते हैं। बोला क्यू आंसर आएगा इसका।
ओके की रिपोर्ट है। क्यू आंसर आएगा इसका, हाँ या ना? हाँ या ना? समझ आ गया? प्रत्येक स्टूडेंट के दिमाग के अंदर ये चीजें जानी चाहिए। ऐसा ना हो कि सर मेरे समझ में नहीं आया। समझ में नहीं आने का केवल एक कारण होगा कि ध्यान आपका इधर उधर भटक रहा होगा तो ही नहीं, नहीं समझ में आएगा, अन्यथा सौ परसेंट आपको समझ में आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो मेरे भाई, जल्दी से फटाफट से और बताओ इसका आंसर। अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर दाएँ से तीसरे के दाएँ इक्कीसवां अक्षर के ठीक बीच में होगा? बहुत ही जबरदस्त है, कोई भी बता सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ठीक है भाई, देखो कैसे, इधर आओ, ध्यान दो। बोला सर दाएँ से तीसरा और दाएँ से इक्कीसवां, ओके, दोनों को जोड़ना है, राइट से तीसरा और राइट से 21, तो यहां हो गया 24। अब 24 को 2 से आपको डिवाइड करना है तो 12 दूने 24 होते हैं ना, 12 आ गया। तो यहां राइट से बारहवां लेटर क्या है? क्या एल है? नहीं, गलत बात। क्या बताया मैंने आपको, 27 में से माइनस कर लेना है। 27 में से 12 माइनस करोगे तो आंसर आएगा 15, और देन 15 का मतलब लेफ्ट साइड से क्या होता है दोस्तों? ओ होता है। तो क्या होगा? ओ आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा राइट आंसर? ओ। ठीक है, ओ फॉर ऑरेंज आपका सही जवाब है। क्लियर? क्लियर है भाई? अगले क्वेश्चन पे बढ़ूँगा फिर मैं, जल्दी बताओ। ओके नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए, इसको करिए। ये थोड़ा सा जो प्रश्न है वो आप लोग देखिए जरा, यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल हमें होगी। अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएँ से तीसरे और दाएँ से चौथे के ठीक बीच में होगा? क्या कह रहा है कि लेफ्ट साइड से तीसरा और राइट साइड से चौथा, इसके बीच में क्या होगा? तो हम आंसर क्या करें, चार और तीन सात, सात को दो से भाग कर लें, ये तो क्या आया भाई, यहां पर साढ़े तीन आंसर आ जाएगा, तीन पॉइंट पांच। चलो तीन पॉइंट पांच पे कुछ भी आंसर कर लें, सब गलत आएगा खेल। क्यों? अब चलो मान लो ये आपने साढ़े तीन आंसर कोई भी दे दिया, बोला सी है या डी है, लेफ्ट से सी मानोगे या राइट से आप सही मानोगे, क्या मानोगे, कुछ नहीं समझ में आएगा। तो अब क्या करना है आपको, थोड़ा ध्यान इधर लगाओ भाई, ठीक है, इधर ध्यान लगाओ पूरा, इधर आ जाओ, कॉपी पेन थोड़ी देर के लिए रख दो। हम लोग इतने इंटेलिजेंट हैं, इतने समझदार हैं कि हम लोग ये जरूर जानते हैं कि सर एक वैल्यू हमारी लेफ्ट साइड से है, एक वैल्यू हमारी राइट साइड से है। अगर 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 हम दोनों की दोनों वैल्यू लेफ्ट से बना लें या राइट से बना लें तो हमारे लिए आसान है, क्योंकि अभी पिछले कई क्वेश्चन हमने उसी तरीके से किए हैं। तो यहां पर अगर इस राइट वाली वैल्यू को मैं लेफ्ट बना लूं तो मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है ना। और राइट वैल्यू को लेफ्ट बनाने का तरीका क्या है, सत्ताईस में से चार माइनस कर दो, ट्वेंटी सेवन माइनस फोर, ऐसा ही करेंगे तो आंसर होगा तेईस। तो एक वैल्यू हमारी लेफ्ट से आई क्या, तीन, और एक वैल्यू हमारी आई लेफ्ट से कितना, तेईस। दोनों वैल्यू लेफ्ट से निकल के आ चुकी है। तो अब तेईस को और तीन को जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, छब्बीस, और छब्बीस को अगर आप दो से भाग करें तो आंसर आएगा तेरह, और तेरह का मतलब आंसर होगा एम। बताइए कितने स्टूडेंट का एम आंसर राइट है? नहीं जसबीर भाई, आपने लेफ्ट बनाना है दोनों को, है ना, तभी तो आंसर कर पाओगे। एक लेफ्ट से उठा लिया आपने, एक राइट से उठा लिया, बीच में फिर आप आंसर कहां, लेफ्ट से बताएगा कि राइट से बताना है आपको, इसलिए ये लॉजिक अपनाओ। ओके, ऐसे मैं एक दो क्वेश्चन और करवा देता हूं, ऐसी बात नहीं है कि मैं यहीं छोड़ दूंगा आपको, आपको धुलंधर बना के छोड़ूंगा भाई रीजनिंग में। रीजनिंग की और हिंदी की गारंटी मेरी है, बाकी गारंटी आप लोग मैथ वाले सर से लीजिएगा मैथ की, और अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचरों से ही गारंटी ली जाए तो ज्यादा अच्छा है, है ना। चलो आगे आओ भाई। देखो बच्चे, अगला जो प्रश्न है वो बड़ा ही खूबसूरत है, ऐसा ही प्रश्न है, आपको आंसर करना है। और अब की बार पहले आप लोग आंसर करेंगे, मैं लिख देता हूं इसको अपनी भाषा में। कह रहा कि बाएं से चौथा और दाएं से पांचवां अक्षर के ठीक बीच में क्या होगा, यानी कि लेफ्ट से चार और राइट से राइट से पांच के बीच में कौन सा लेटर होगा? देखो अब एक मिनट मेरी बात समझ लो, आप थोड़ा सुन लो, है ना, सुनना जरूरी है। क्या सर हम इन दोनों को राइट वैल्यू बना के आंसर कर सकते हैं? यस कर सकते हो भाई। अगर इसको राइट बनाओगे तो आप राइट बना के भी कर सकते हो इसको, ठीक है। और अगर राइट बना के प्रश्न का आंसर करोगे दोस्त तो एक बात समझो जरा, फिर आपको लेफ्ट बनाना पड़ेगा, क्योंकि राइट से तो आपको लेटर याद ही नहीं है ना। तो आप सबसे अच्छा क्या है, राइट वाली वैल्यू को लेफ्ट बनाओ, दुनिया के चक्कर में मत फंसो आप लोग, ठीक है ना, दुनिया भर के चक्कर में मत फंसो, इस राइट वैल्यू को लेफ्ट बनाओ बच्चे। समझ में बात आ रही है? राइट वैल्यू को लेफ्ट आप बनाओ तो कैसे बनाओगे? बोला सर इस राइट को लेफ्ट बनाना है, हाँ जी बनाना है, बहुत आसान है सर। 27 में से 5 माइनस कर दो, 22 हो जाएगा, ठीक। एक वैल्यू लेफ्ट से 22 आ गई, एक वैल्यू लेफ्ट से 4 आ गई, 22 और 4 कितने हो गए भाई? 26, 26 हो गए। 26 को 2 से भाग किया, आंसर आ गया 13। 13 कहां से? क्योंकि मैंने ये भी लेफ्ट से बना ली थी, ये भी लेफ्ट से था, तो लेफ्ट से 13 लेटर एम होता है। बताओ जरा क्लियर हो गया सबको? आगे बात समझ में या नहीं आई भाई? बताओ फटाफट जल्दी से बताओ, स्पीड से। क्लियर हो गया नहीं हुआ? हाँ या ना? ओके की रिपोर्ट है? आ जाओ देखो आगे, इसको करो जरा, इस प्रश्न को कीजिए फटाक से। बहुत ही मजेदार ये प्रश्न है, आपको बहुत हेल्प मिलेगी हमारी इन क्लासेस से। एग्जाम्स में जो क्वेश्चन बनते हैं उनका पैटर्न क्या रहता है, किस तरीके से उनको डील करना है, ये सारी चीजें आप लोग सीख पाएंगे इन क्लासेस से। अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से तीसरा और बाएं से अठारहवें के ठीक बीच में होगा? दोनों वैल्यू लेफ्ट से है, लेफ्ट से 3 और लेफ्ट से 18। तो 18 और 3 19 20 21, 21 को अगर मैं 2 से भाग करूं मेरे भाई तो आंसर आएगा बोला 10.5, 10.5। अब कोई लेटर ऐसा होता है जो 10.5 हो? नहीं। 10.5 नंबर पे कौन सा अक्षर आता है? कोई नहीं। तो ऐसी सिचुएशन में आंसर क्या करना चाहिए? ऐसी सिचुएशन में आंसर क्या करना चाहिए? तो यहां पर आप या तो 10 को सही मान सकते हो या आप लोग 11 को सही मान सकते हो, और लेफ्ट साइड से 10वां लेटर या तो जे सही होगा या आपका के सही होगा, इन दोनों में से कोई एक आंसर सही होगा। आपके एग्जाम में या तो जे मिलेगा ऑप्शन में या के मिलेगा। अगर दोनों ऑप्शन में मिलते हैं तो लिखा होगा कि ए और बी बोथ दोनों सही हैं, या ए या बी में से कोई एक होगा। यानी कहने का मतलब या तो आपको ऐसे मिलेगा जे स्लैश के, ठीक, या आपको मिलेगा A option J, B option K, C option दोनों में से कोई एक, ठीक है, या तो ए या बी, तो फिर आपको आंसर सी करना है इस तरीके से। ठीक है जी, आ गया समझ में नहीं आया? सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। एक एक पॉइंट क्लियर होंगे, दिमाग के अंदर स्टोर होंगे। लेकिन क्लास को सुबह उठने के बाद आपको लाइव देखना है, तभी मजा आएगा। और आप लोग बाद में रिकॉर्डिंग देखेंगे तो उतना मजा नहीं आएगा। ठीक है, अब सोचिए कि एक व्यक्ति तो है जो इंटरेक्ट है आप लोगों से, आप कमेंट भी कर पाते हैं, आपको सुन पाता है, आप देख पाते हैं उसको। एक है कि बाद में जी स्पीड बढ़ा के देखो, ये करो वो करो, तो उतना मन नहीं लगेगा। ठीक है, एक अनुशासन बहुत ही जरूरी है जीवन में, और हर जगह अनुशासन होना चाहिए, क्लास में भी होना चाहिए। अभी मैं कई <clears throat> यूट्यूब पे देखता हूं कि अनुशासन भूलते जा रहे हैं टीचर। ठीक है, आप लोग देखिए यार, मतलब टीचर्स की जो वैल्यू है वो क्या होती है जीवन में। आप लोग डालिए टीचर्स कॉमेडी, तो यार इतना मतलब गंद फैली हुई है व्यूज के चक्कर में, सब्सक्राइबर के चक्कर में, कोर्स बेचने के चक्कर में। अब क्या बताऊं मैं आप लोगों को, चाहे फीमेल टीचर हो चाहे मेल टीचर हो, उन्होंने पूरा तरीके से गंद फैला रखी है। बहुत सारे टीचर ऐसे हैं, लेकिन उनमें से बहुत सारे टीचर ऐसे हैं भाई जो बहुत मेहनत कर रहे हैं और स्टूडेंट के लिए दिन रात एक कर रहे हैं। और जो ऐसे टीचर है ना जो दिन रात एक कर रहे हैं, वो ऑटोमेटिकली उनकी जो है व्यवस्था बहुत बढ़िया है, ऐसी बात नहीं है, बहुत अच्छी जगह है वो। क्योंकि एक व्यक्ति महीने के एक लाख कमाने से खुश होता है, एक व्यक्ति पचास हजार कमाने से खुश होता है, एक पचास लाख कमाने से भी खुश नहीं होता है। तो मैं ये मानता हूं कि चाहे वो पचास हजार ही कमा रहा है, अगर वो खुश है तो उसके लिए जीवन की सबसे बड़ी जड़ी बूटी यही है। पचास लाख कमा ले महीने के, टेंशन, दर्द, दुख, परेशानी में रहेगा, किसी काम के पैसे नहीं है, कोई फायदा नहीं। इससे अच्छा तो वो पचास हजार से भी कम इनकम हो लेकिन खुश रहे, स्वस्थ रहे, वो ज्यादा अच्छा है। तो जो देखो, कंपटीशन किसी से भी नहीं है हमारा कि ये टीचर बहुत अच्छा है, वो टीचर अच्छा है, बस हमें यहाँ पे पढ़ाना है। कुछ लोग भी जुड़े, कम भी जुड़े, मजा आएगा, लेकिन वही जुड़े जो पढ़ने वाले हैं। हमें उनकी जरूरत बिल्कुल नहीं है जो यहाँ पे केवल और केवल अपने घर की कहानी, कमेंट में मौज मस्ती करने आते हैं, कोई जरूरत नहीं है उनकी भाई। देखो अगला क्वेश्चन, अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से चार और बाएं से उन्नीसवें के ठीक बीच में होगा? तो मेरे भाई लेफ्ट साइड से आप लोग जानते हैं कितना, चार, और लेफ्ट साइड से नाइनटीन। तो ये दोनों कितने हो गए भाई, तेईस हो गए, और तेईस को सात, सात से क्यों, दो से भाग करना है तो ग्यारह दूनी बाईस, यानी ग्यारह पॉइंट पांच आंसर आ गया। या तो ग्यारह सही होगा या बारह सही होगा। लेफ्ट साइड से ग्यारहवां या बारहवां लेटर देख लो, ग्यारहवां या तो के होगा या एल आंसर होगा। ठीक है, आगे बात समझ में, चलिए बढ़िया।
मुझे बताओ कि समझ में आ रहा है ये पूरा सेशन से, जो सेशन चल रहा है आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अंग्रेजी वर्णमाला विपरीत कर, ये और कर लो भाई साहब, ये बहुत जबरदस्त है, ये नेक्स्ट टाइप है, ठीक है जी, ये नेक्स्ट टाइप है। ये थोड़ा सा इसका मुझे लॉजिक समझाना पड़ेगा। जब अंग्रेजी वर्णमाला अपोजिट लिखी हो या विपरीत क्रम में लिखी हो, ठीक है, इस सिचुएशन में क्वेश्चंस के साथ कैसे डील करनी है ये आप लोग एक मिनट में जानेंगे, ठीक है, बहुत आसानी से कर सकते हो। क्या कह रहा है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तब, तब लिखा जाए तब कौन सा अक्षर बाएं से चार के दाएं छठा होगा। अब देखो अंग्रेजी वर्णमाला विपरीत क्रम में लिखी कैसे जाती है ये समझना है पहले। ये बहुत आसान टॉपिक है, बहुत आसान ये टाइप है, बहुत आसान, लेकिन थोड़ा समझ लो। देखो जैसे A B C D E then X Y Z, X Y Z. आप लोग अच्छे से जानते हैं कि सर ये बायां होता है इधर यानी लेफ्ट साइड, और इधर दायां होता है यानी कि राइट साइड। ओके गुरुजी, जब अंग्रेजी वर्णमाला सीधे क्रम में लिखी होती है तो ए बी सी डी से चलते समय हम लोग बाएं से चलते हैं और जेड वाई एक्स से चलते समय हम दाएं से चलते हैं। बोला सर इसमें कोई बताने वाली बात है, सबको मालूम है। लेकिन वो क्या कह रहा है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला विपरीत क्रम में लिखी हो या आपसे कह रहा है कि रिवर्स ऑर्डर में लिखी हो, ठीक है, तब क्या करना है गुरु? तो रिवर्स ऑर्डर होता क्या है? तो यहां Z Y X C B A, ये होता है रिवर्स ऑर्डर। यानी कि दोस्तों यहां बाएं से चलोगे तो जेड वाई एक्स आएगा, दाएं से चलोगे तो आप लोग क्या आएगा भाई, ए बी सी आएगा। तो एक तो देसी तरीका है अपना, सब ए बी सी डी को उल्टा करके लिख लो, आप, आप आंसर देना शुरू करो। जैसे ये कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में विपरीत क्रम में लिखोगे तो बाएं से चार, अब बायां कहाँ है, बाएं से ये रहा, तो बाएं से एक दो तीन चार, यहां चार लगाना पड़ेगा, फिर उसके दाएं छह, तो एक दो तीन चार पांच छह, उल्टा ही चलना पड़ेगा पूरी इंग्लिश के लेटर उल्टा लिख करके। तो मैं तरीका आपको एक बहुत अच्छा बताता हूं क्या करना है कि आपने शुरुआत से क्लास को तो देखा ही है, बस एक छोटी सी चीज को चेंज करना है और प्रश्न आपका समझ में आ जाएगा। भाई एक बात बताओ, यहां बाएं से चल रहे हैं हम तो एबीसी, और यहां बाएं से चल रहे हैं तो जेड वाई एक्स, हाँ या ना? अगर मैं इसको काट दूं और यहां लिख दूं दायां, तो मैं पहली सिचुएशन में बन जाऊंगा। तो दाएं से देखो जेड वाई एक्स, दाएं से देखो जेड वाई एक्स, और मैं इस दाएं को काट के बना दूं बायां, तो मैं एबीसी से चलूंगा, देखो बाएं से एबीसी से चलूंगा। तो क्या करना है, कुछ दिमाग में आया? कुछ दिमाग में आया नहीं आया भाई? बिल्कुल आ गया सर। बस इतना कर लो, जब भी विपरीत क्रम में लिखा हो बाएं को दायां बना लो और दाएँ को बायां बना लो। बोला सर ये क्या बना दिया जी आपने? क्वेश्चन हो गया पहले वाला, क्वेश्चन हो गया पहले वाला जो विपरीत क्रम में नहीं थी। क्या करना है? एक दायां एक बायां प्लस करना है। अगर आपको दायां और बायां मिलेगा तो प्लस करना है, यस और नो? बिल्कुल सर प्लस कर दो। चार और छह दस, चार प्लस छह बराबर दस, कर दिया प्लस। आंसर हिंदी में शुरू से करना है, इंग्लिश में लास्ट से करना है, राइट से, ठीक है जी, कोई दिक्कत। अब राइट से दसवां लेटर जे थोड़ी होता है, सत्ताईस में से माइनस कर दो दस, सत्रह। और लेफ्ट साइड से सत्रहवां लेटर क्या होता है? तो क्यू होता है भाई, इसका आंसर क्यू होगा। बताओ जल्दी, समझ में आया नहीं आया? ये वाला लॉजिक आपको अप्लाई करना है, बस इतना समझ के। जब भी विपरीत क्रम लिखा हो, दाएँ को बाएँ बना लो, बाएँ को दाएँ बना लो, आंसर हो गया भैया। क्या है इसमें, कुछ नहीं है। <laughs> मान, अब आई बात समझ में नहीं आई, नोट कर लो फटाक से, फिर आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन लगा देता हूँ मैं ना, इसको करो, इसको करिए भाई, ये भी जबरदस्त प्रश्न है, सभी लोग करिए, कोशिश कीजिए करने की। देखो, यदि अंग्रेजी वर्णमाला विपरीत क्रम में लिखी जाए, ठीक, जैसे विपरीत क्रम दिखाई दे, दाएँ को बायां बना लो, दाएँ को बायां बना लो। कोई दिक्कत है बनाने में? कोई दिक्कत नहीं है जी, बहुत आसान है। अब दोनों वैल्यू बाएँ बाएँ की हैं तो विदाउट पेन एंड पेपर आपको आंसर सॉल्व करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। एक वैल्यू बाएँ से सत्रह है, माइनस करना होता है, एक वैल्यू सात है, सत्रह में से सात माइनस करोगे तो दस आएगा, और दस कहां से आंसर करना, शुरुआत से, बाएँ से दसवां लेटर क्या है, जे। तो आंसर इसका क्या होगा भाई मेरे, जे आंसर होगा। आंसर आपको बाएँ से शुरुआत, ये दाएँ दाएँ वाले का तो कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया आप, ठीक, बाएँ यहां से करना शुरू से आंसर, ठीक। आपने राइट को लेफ्ट बनाना है, ओके, और लेफ्ट को राइट बनाना है, यानी देखो ये भी राइट है, इसको भी लेफ्ट बनाना है, दोनों ही वैल्यू लेफ्ट है, तो आप लोग सात माइनस कर दो, कितने में से, सेवनटीन में से, सत्रह में से सात माइनस करोगे दस, और दस कहां से, लेफ्ट से, क्योंकि अब चेंज हो गया ना, लेफ्ट से आंसर करना है दसवां आंसर आ गया भाई आपका। कोई दिक्कत किसी को तो बताओ जरा। यहां भी आप ऐसे ही करो, देखो इंग्लिश वाले स्टूडेंट राइट को काट के लेफ्ट कर लो, ठीक, और लास्ट में फिर यहां लेफ्ट है इसको राइट कर लो। और इंग्लिश वाले आंसर जो है कहां से देते हैं, लास्ट से, तो लास्ट से राइट है तो राइट से आंसर आया, इसलिए मैंने सत्ताईस में से दस माइनस किया, ठीक है। आगे करूं नेक्स्ट क्वेश्चन।
सत्ताईस का दोबारा बता दो। क्लास आपने कल की देखी है, नहीं देखी है? कि सत्ताईस का दोबारा ही बता दो। क्लास को पहली को देखो पहले और फिर दूसरी को देखो, तो तब पता लगेगा कि सत्ताईस का क्या होता है। अब मैं बीच बीच में आप लोग क्लास देखोगे दूसरे तीसरे पार्ट को कि सत्ताईस क्या होता है, तो ये तो गड़बड़ हो जाएगी ना फिर, है? हमारी रामायण आदि खत्म हो चुकी है और हम ये पूछें कि राम किसके बेटे थे, तो ये तो बड़ा मामला खराब होगा भाई, है ना। तो इसलिए आप सबसे पहले ये जानो कि राम की शुरुआत कहाँ से हुई थी, राम जी की, ठीक है, किसके बेटे थे, उनके पिताजी का नाम क्या था, ये जानोगे तभी तो राम के बारे में अच्छे से जान पाओगे। इसलिए पहली क्लास को देखो। देखो बच्चे, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में, जैसी विपरीत क्रम दिखाई दे तुरंत दाएं को बायां बना लो और बाएं को दायां बना लो, कोई दिक्कत ही नहीं है यार। अब देखो क्योंकि ये दोनों बायां और दायां तो प्लस होगा, बायां दायां प्लस होता है, तो चार और पांच कितना, नौ। और दोस्तों आप लोग जानते हैं कि बाएं से नौवां लेटर क्या होता है, आई। तो यही आंसर है, यही आंसर है आई, यही आंसर है आई, ठीक है। बढ़ूं आगे, आगे बढ़े, आगे बढ़ जाएं। चलो देखो तीसरा क्वेश्चन देखो। इस टॉपिक के अंदर लगभग मैं सेवेंटी या सिक्सटी क्वेश्चन करवाऊंगा टोटल, तो अभी तो आधे ही दो पार्ट और आएंगे इसके। अभी तो हमारा पार्ट एक तो ये रह गया है कि भाई जब अंग्रेजी वर्णमाला दोनों ही विपरीत क्रम में लिखी हो, नहीं नहीं विपरीत क्रम वाला तो हो गया, एक तो बचा हुआ है कि जब फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ उल्टे लिखे हों तो उसमें तीन टाइप बनते हैं। केवल पहला अर्धांश विपरीत क्रम में हो, केवल दूसरा अर्धांश विपरीत क्रम में हो, या दोनों अर्धांश विपरीत क्रम में हो, तो तीन टाइप तो ये रह गए हैं। फिर एक रह गया है कि ए से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरा अक्षर हटा दें, एक बचा कि यदि बी से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरा अक्षर हटा दें, तो ये दो टाइप हमारे और बचे हैं। तो पहले इनको आप समझिए, है ना, और दो क्लास या एक क्लास उनकी और लगेगी। देखो जैसे ही आपको दिखाई दे विपरीत क्रम लिखा है, तुरंत आपका काम क्या है, दाएं को बायां बनाओ, ठीक, और दाएं को बायां बनाओ, बना सकते हैं सभी लोग। अब सत्रह में से सात क्या करने हैं आपको, माइनस करने हैं, क्योंकि दोनों वैल्यू बाएं से हैं। तो सत्रह माइनस सात बराबर दस, और बाएं से दसवां लेटर क्या होगा, छह। तो आंसर इसका क्या होगा, छह। क्लियर है बात, समझ में आ रही है भाई सबके? रोशन कुमार भाई समझ में आ रही है बात, नहीं आ रही है? ओके की रिपोर्ट है। चलो इसको करो जरा, चलो करो फटाफट करो।
देखो कह रहा है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो कौन सा अक्षर बाएं से चार के दाएं छठा होगा? ठीक है, छठा होगा। थोड़ी स्पीड से करते हैं कि जब भी आपको विपरीत क्रम दिखाई देगा तो आप लोग बाएं को दायां बनाएंगे, है ना, और दाएं को बायां बनाएंगे। तो अब मेरे भाई एक वैल्यू दाएं से है, एक बाएं से है, तो प्लस करते हैं अपोजिट वैल्यू में, तो चार और छह को जोड़ देंगे तो छह और चार दस आंसर आ गया। दाएं से दसवां लेटर जे मत कर देना आंसर, दाएं से दसवां लेटर मतलब सत्ताईस माइनस दस सत्रह, क्यू आंसर होगा इसका। दाएं से सत्रहवां लेटर, सॉरी दाएं से दसवां लेटर क्या होता है आप लोगों का, क्यू होता है। ठीक, चलो क्लियर है बात। आगे देखो अगला क्वेश्चन देखिए मेरे भाई, करिए। देखो यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए, जैसे ही विपरीत क्रम लिखा जाएगा बाएं को दायां बनाएंगे, दाएं को बायां बनाएंगे, बाएं को दायां बनाएंगे, पुरानी वाली वैल्यू सब खत्म, एक दायां है फिर बायां है फिर दायां है। क्या करोगे भाई? More than two positions, more than two values. आपको सबसे पहले शुरुआत हिंदी में राइट से करनी है, इंग्लिश वालों को पहले लेफ्ट को राइट बना लेना है और फिर आपको क्या करना है, लास्ट से आंसर करना है। क्यों? क्योंकि आपकी Alphabetical Series जो है वो रिवर्स पैटर्न में लिखी गई है, रिवर्स ऑर्डर में लिखी गई है। ओके, तो यहां सबसे पहले राइट से क्या है, तीसरा। अब जो भी राइट आएगा माइनस किया जाएगा, लेफ्ट आएगा तो प्लस किया जाएगा। तो बाएं से पांचवा प्लस करोगे और ये क्योंकि दायां है, शुरुआत दाएं से थी, तो ये माइनस दो किया जाएगा। तो पांच और तीन कितने हो गए, आठ, आठ में से दो कम करेंगे छह। लेकिन भाई मेरे ये दाएं से छठा लेटर है, अब दाएं से छठा लेटर एफ थोड़ी मानोगे, वो तो बाएं से होता है छठा लेटर। तो अगर कोई वैल्यू दाएं से दे रखी है, बाएं से निकालनी है, तो 27 में से 6 माइनस कर दो, 21, और 21 का मतलब लेफ्ट साइड से कौन सा लेटर होता है, सबको लर्न होगा, यू होता है जी। क्या होता है, you answer होगा इसका। ठीक, बात समझ में आ गई? यस और नो, क्लियर है? चलो आगे बढ़े।
आगे बढ़े, आगे नेक्स्ट देखिए प्यारे साथियों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए देता हूं, क्योंकि ये 33 का मैंने कॉन्सेप्ट नहीं समझाया है। कल हम आते ही इस टाइप के क्वेश्चनों को करेंगे। जैसे कह रहा है कि यदि ए से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरा अक्षर हटा दिया जाए तब कौन सा अक्षर बाएं से पांचवें के दाएं चौथा होगा। ये बड़ा अच्छा टॉपिक है, मजा आएगा करने में, लेकिन ये होमवर्क रहेगा। और मैं आपको बता दूं कि जिन स्टूडेंट को भी रीजनिंग का स्पेशल बैच लेना है, है ना, और वो तैयारी को और अच्छा करना चाहते हैं, तो आप हमारे Competition Guru ऐप को, ये लिंक है, इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Then download करने के बाद आप लोग अपने आईडी बनाएंगे और कोर्स में जाएंगे। कोर्स में जाने के तुरंत बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, कोर्स में जाने के बाद मैं आपको दिखा देता हूं, और इंटरनेट कनेक्ट नहीं था, अभी मैं आपको दिखा देता हूं, जस्ट 10 सेकंड का समय लगेगा मुश्किल से। ठीक, ये देखिए, ये हमारे पास रीजनिंग का स्पेशल बैच है। आ, इसमें आप लोग जो है वो बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। सारे के सारे डाउट, सारे के सारे आ, जो भी प्रॉब्लम्स होंगी वो सारे के सारे हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। ठीक है जी, आप में से जो भी स्टूडेंट रीजनिंग का स्पेशल लाइव और वीओडी बैच लेना चाहते हैं तो प्री और मेंस एग्जाम, सीजीएल वगैरह के लिए सबके लिए है। ठीक है, ये एसएससी जितने भी एग्जाम कराती है ना भाई, चाहे सीजीएल, सीपीओ, एमटीएस या फिर आपका जीडी वगैरह जो भी एग्जाम होगा सबके लिए है। बैंकिंग एग्जाम के लिए है, बैंकिंग बैंक पीओ वगैरह का या क्लर्क वगैरह का जो एग्जाम होता है। रेलवे आपका ग्रुप डी है, एनटीपीसी आरआरबी है, या फिर आपका सीसेट का एग्जाम है, यूपीएससी में जब सीसेट का एग्जाम देते हैं उसके लिए भी बहुत सफिशिएंट है। स्टेट लेवल का कोई एग्जाम है, यूपी पुलिस कांस्टेबल, यूपीएसआई, या आप लोगों का राजस्थान एसआई हुआ, राजस्थान कांस्टेबल का एग्जाम हुआ, या एमपी पुलिस का एग्जाम हुआ, इवन और भी दिल्ली पुलिस का एग्जाम हुआ। उसके बाद आपका टीचिंग एग्जाम, टीचिंग में आपका कोई भी एग्जाम है उसके लिए भी ये बहुत हेल्पफुल होगी। तो आप इस क्लास को केवल और केवल फोर डबल नाइन रुपीज में ले सकते हैं। इसके साथ हमारी एक बुक आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी। ठीक है, इस बैच के साथ में ई बुक आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी दोस्तों। जो फ्री बुक है उसकी फीस अलग से ई बुक की ही नाइनटी नाइन रुपीज है, मैं आपको दिखा देता हूं। ठीक है, लेकिन इस बैच में आप लोगों को वो बुक जो है वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री मिलेगी। ठीक है, और ये भी देखो, ये वाली बुक है हमारी, दो बुक है ये। एक तो तीन हजार रीजनिंग के प्रश्न है सॉल्यूशन के साथ हिंदी में, और दस हजार रीजनिंग के प्रश्न आंसर की के साथ है, बाइलिंगुअल है ना। मोड होगा ई बुक, आप इस ई बुक को डाउनलोड करके प्रिंट भी करा सकते हैं, लेकिन प्रिंट कराने की कोई जरूरत नहीं है, तैयारी केवल आप यहीं से करें। अलग से इस बुक को लेना चाहते हैं तो निन्यानवे रुपए इसकी फीस है। बैच के साथ आपको ये बिल्कुल फ्री मिलेगी। ओके, तो आप इस बैच को अभी एनरोल कर सकते हैं हमारी Competition Guru ऐप से। एनरोल करने में कोई इश्यू आता है या आप लोगों को बात समझ में नहीं आ पाती है कोई भी, तो ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, इस नंबर पे आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। अब जो भी आप लोगों के डाउट्स हैं वो मुझसे आप शेयर करिए, मैं आपके डाउट्स को क्लियर करता हूं। ठीक है, जो भी डाउट होगा आपका।
कोई डाउट है किसी को? अनुराग कह रहे हैं सर क्लास का टाइमिंग क्या है? क्लास का टाइमिंग मेरे भाई सुबह नौ बजे से है एप्लीकेशन पे, यूट्यूब पे क्लास नहीं होगी, ये ऐप पर क्लास होगी। डेमो के तौर पे यूट्यूब पे अपलोड करवा देंगे इसको बाद में ना, जिससे कि स्टूडेंट को पता लग सके कि लाइव सेशन चल रहे हैं। चलो ठीक है, नहीं बाकी के तो बेकार के कमेंट है, कोई फायदा नहीं है। मंडे टू फ्राइडे क्लास होगी, सोमवार से शुक्रवार तक क्लास होगी। आज शनिवार है, लेकिन आज क्लास इसलिए लगा दी थी मैंने, आप लोग सब जानते हैं कि भाई साहब हमारे बीच में एक वीक के अंदर एक दिन क्लास नहीं हो पाई थी, मैं कहीं बाहर चला गया था, तो इस बीच मैंने शनिवार को क्लास लगा दी। और आगे भी कभी ऐसा भविष्य में होगा कि मुझे इस समय कहीं जाना पड़ जाता है इमरजेंसी, महीने में एक दो बार, तो जिस दिन मैं क्लास को ऑफ रखूंगा मैं सैटरडे या संडे में क्लास को कंटिन्यू करा दूंगा, आपका सिलेबस जो है वो प्रॉब्लम में नहीं आएगा। ओके सर, इसकी ई बुक के साथ क्लास नोट्स मिल जाएंगे? क्लास नोट्स आपको मिलेंगे, लेकिन खुद के नोट्स बनाएंगे तो ज्यादा बेहतर होगा, बाकी आगे आपकी मर्जी है दोस्तों। चलिए, thank you very much, take care, bye bye, धन्यवाद।